नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ 2021 हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हम रीतिकाल को शुरू कर रहे हैं और रीतिकाल में हमने लगभग तीन लेक्चर अपने पहले कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर जो हमारी इकाई दो के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने रीतिकाल की जो प्रवृत्तियाँ हैं, रीतिकाल की पृष्ठभूमि और रीतिकाल के जो काव्यांग निरूपक कवि हैं उनके बारे में विस्तार से पढ़ लिया है। आप चाहें तो उन लेक्चर्स को एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि कंटिन्यूटी को बनाए रखने के लिए और अच्छे तरीके से समझने के लिए सिस्टमेटिक पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे परीक्षा कोई भी हो। तो आज हम इसका फोर्थ पार्ट लेकर आए हैं। देखिए, इसमें हम मेनली फोकस करेंगे आपका जो रीतिकालीन प्रमुख जो रीतिबद्ध कवि हैं उनके बारे में हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं। और सबसे पहले जो रीतिबद्ध के अंतर्गत सबसे पहले इनको चार भागों में जो विभाजित किया गया है उसके बारे में भी हमने discuss कर लिया था। आज हम मेनली जो रीतिबद्ध कवि हैं प्रमुख उनके बारे में पढ़ेंगे। चार जो महत्वपूर्ण कवि हैं और जिनसे ugc net और हिंदी की अन्य प्रतियोगी जो परीक्षाएं होती हैं उनमें कुछ ना कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर जो पहले हैं देखिए कुलपति मिश्र, इनके बारे में हम पढ़ेंगे, इनके जीवन परिचय और इसके साथ ही साथ इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में हम discuss करेंगे। और दूसरे जो महत्वपूर्ण कवि हैं देखिए ये आपके भूषण हैं और उसके बाद मतिराम और चौथे हमारे जसवंत सिंह, जो महाराज जसवंत सिंह के नाम से भी जिनको जाना जाता है। मेनली इन चार कवियों को ही हम आज के इस लेक्चर में देखेंगे और आगे वाले लेक्चर में हम आपका जो देव देव होगा रसलीन और पद्माकर और भिखारी दास, ये चार प्रमुख कवियों को हम आगे वाले लेक्चर में discuss करेंगे। तो फिलहाल जो भी महत्वपूर्ण है वो हम अगले लेक्चर में उनको कंप्लीट कर लेंगे रीतिबद्ध कवियों को। तो चलिए आज के लेक्चर में सबसे पहले हम देख लेते हैं कुलपति मिश्र के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर भूषण को रखा गया है देखिए, क्योंकि कुलपति मिश्र का जो है वो जन्म हमें अप्राप्य है, मतलब उपलब्ध नहीं मिलती जानकारी उनके जन्म से संबंधित नहीं है, इसलिए उसको हमने इनके बाद जगह दी है। इनका जो जन्म स्थान है देखिए, सॉरी, जो पहले Pramukh ritibadh kavi और उनका परिचय है ये, सबसे पहले इसमें नाम आता है भूषण का, और इससे पहले हमने चिंतामणि त्रिपाठी को पिछले कल पढ़ लिया था, है ना। तो दूसरे जो महत्वपूर्ण नाम आता है इसमें वो है भूषण, और इनका जन्म कब हुआ था देखिए 1613 में, ठीक है। और ये वीर रस के प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं भूषण, और ये इनकी सबसे बड़ी विशेषता भी मानी जाती है, और साथ ही साथ इनको रीतिकालीन राष्ट्रीय कवि के नाम से भी जाना जाता है। और अगर हम इनके वास्तविक नाम की बात करें तो इनका जो वास्तविक नाम है वो घनश्याम है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो इनके बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो चित्रकूट के जो रा, राजा थे देखिए, है ना, उन्होंने इनको कौन सी उपाधि दी थी, ये भूषण नाम की उपाधि बाद में दी थी। कहा यह जाता है कि इन्होंने जो इनका वास्तविक नाम, इनके जो भूषण नाम है वो इतना प्रसिद्ध हुआ कि इनका वास्तविक नाम ही क्या है, वो शोध का विषय बन गया। तो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है ये भूषण के संबंध में ये चीज़ कही जाती है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि कौन सा रीतिकालीन कवि ऐसा है कि जिसका वास्तविक नाम ही शोध का शोध का विषय माना जाता है, तो वो भूषण जी ही हैं और ये वीर रस के प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं। देखिए, वीर रसात्मक काव्यकृतियाँ अन्य जो लेखक हुए हैं या साहित्यकार हुए हैं रीतिकाल में, उन्होंने भी वीर रस की कुछ ना कुछ रचनाएं जरूर लिखी, लेकिन जिस तरीके से वीर रस का जो परिपाक किसने किया, भूषण ने किया, वैसा हमें किसी दूसरे कवि में देखने को नहीं मिलता है। तो इसलिए सबसे प्रमुख और इकलौता नाम जो माना जाता है वीर रस की कृतियों में रीतिकाल में, वो सिर्फ और सिर्फ भूषण को माना जाता है। और रीतिकालीन राष्ट्रीय कवि भी इनको कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने अलग हटके थोड़ा सा जो अन्य रीतिकालीन कवि हैं उन्होंने राष्ट्रीयता की भावना उनमें कम देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा अगर हम राष्ट्रीयता की बात करते हैं तो किसमें है, वो भूषण में देखने को मिलती है। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, रीतिकालीन राष्ट्रीय कवि कहा जाता है। तो ये इनके संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। क्लियर है? तो ये था इनका वास्तविक परिचय, इनके बारे में क्या चीज़ें कही जाती हैं। और अब हम इनकी अगर प्रमुख रचनाओं के बारे में बात करें तो देखिए इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, सबसे पहले जो महत्वपूर्ण इनकी रचना है और जिसको अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है, ये है शिवराज भूषण। और इसमें इन्होंने शिवाजी की प्रशंसा का वर्णन किया है और ये अलंकार निरूपक ग्रंथ है। हालांकि हमने पीछे विस्तार से पढ़ लिया था कि कौन सा अलंकार निरूपक है, कौन सा आपके जो रस निरूपक है, छंद निरूपक है, वहाँ पर हमने प्रमुख प्रमुख जो मुख्य थे उनको रख दिया है। और दूसरी चीज़ मैंने आपको ये भी बताई थी कि अगर आपके पास गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली पुस्तक है तो आप उसमें भी देख सकते हैं कौन अलंकार निरूपक है, कौन आपके रस निरूपक है या छंद निरूपक है या फिर सर्वांग निरूपक है। वहाँ पर बहुत सारे कवि दिए हैं, मैंने सिर्फ मेनली आपको जो वही बताए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और जो परीक्षा में आज से पहले पूछे गए हैं या जिनकी अब पूछे जाने की संभावना बन सकती है अकॉर्डिंग टू मी। तो ये चीज़ है शिवराज भूषण, रचनाकाल सोलह सौ तिहत्तर। और इसके बाद इसमें इन्होंने शिवाजी की प्रशंसा और तीन सौ पचासी छंदों वाला ये विशाल ग्रंथ है। तो देखिए कितने छंद हैं इसमें, तीन सौ पचासी, ठीक है, और एक सौ पाँच अलंकारों के लक्षण उदाहरण के रूप में दिए गए हैं। तो देखिए इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, अलंकार निरूपक ग्रंथ कहा जाता है। तो ये इसके बारे में महत्वपूर्ण बात है कि शिवराज भूषण में कितने अलंकारों के लक्षण देखने को मिलते हैं, एक सौ पाँच। नेक्स्ट देखिए इनकी जो दूसरी रचना है शिवा बावनी, तो इसमें बावन कवित हैं, ठीक है। तो इसमें भी इन्होंने शिवाजी की ही प्रशंसा की है। तो शिवाजी के आश्रय में ही रहे और आप सब लोग जानते हैं कि रीतिकालीन जो कवि हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी राजा के आश्रय में जरूर रहे। और इसके साथ ही साथ जो छत्रसाल थे उनके सानिध्य में भी या उनके आश्रय में भी ये रहे और उन्हीं के लिए इन्होंने जो तीसरी महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं लिखी छत्रसाल दशक लिखी थी, जिसमें छत्रसाल की प्रशस्ति के इन्होंने दस कवित लिखे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है भूषण के बारे में, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं। और तीन हैं इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं, देखिए शिवराज भूषण, शिवा बावनी और छत्रसाल दशक, तो ये आपको याद करनी है। और एक इनके बारे में महत्वपूर्ण चीज़, यही चीज़ इनको सबसे अलग बनाती है, रीतिकालीन राष्ट्रीय कवि होना, ठीक है, और वीर रसात्मक प्रसिद्ध कवि, ये दो चीज़ें इनके बारे में पूछी जाती हैं। और एक इनको उपाधि किसने दी है वो भी आपको पता होना चाहिए, चित्रकूट नरेश, है ना, सोलंकी, ठीक है। तो उन्होंने इनको उपाधि दी भूषण की। ये थी भूषण के बारे में थोड़ी सी जानकारी, इनकी जो प्रमुख रचनाएं, इनका जीवन परिचय। अब हम देख लेते हैं कि भूषण के संबंध में जो हिंदी के प्रमुख आलोचक हैं वो क्या कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, सबसे बड़े आलोचक माने जाते हैं हिंदी के, वो क्या कहते हैं। देखिए ये कहते हैं कि भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए। तो ये पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना, तो इसको कई बार पूछा जाता है परीक्षा में, आप इसको याद कर लीजिएगा कि भूषण के जो वीर रस के उद्गार थे वो क्या थे, सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए। तो वीर रसात्मक इसीलिए माना जाता है इनको। शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णनों को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। तो देखिए शिवाजी और छत्रसाल, तो इनके ये आश्रय में रहे और इनकी वीरता, वीरता का जो वर्णन है को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। तो कहने का मतलब ये क्या है कि ये वास्तव में क्या थे, वीर शासक थे, तो इनको कोई झूठी खुशामद नहीं कह सकता। शिवाजी ने जो चीज़ें भी कही हैं वो बिल्कुल सही कही हैं इनके बारे में, ठीक है। आगे ये कहते हैं, देखिए इसको इकट्ठे भी आपको पूछा जा सकता है या फिर इनको टुकड़ों में भी पूछा जा सकता है शुक्ल की इन पंक्तियों को। तो ये कह रहे हैं कि भूषण हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। तो ये किसके संबंध में कहा है, ये चीज़ हो सकता है कि इन्हें भूषण की जगह आपको लिखा जाए कि इन्हें हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि या कहा जाता है, या ये हिंदी हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि शुक्ल ने ये पंक्तियां किसके लिए कही हैं, तो यहाँ पर उत्तर होगा हमारा आपका भूषण को, ठीक है। तो ये तो हो गई भूषण के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथनों की बात। अब हम जान लेते हैं कि डॉक्टर बच्चन सिंह ये क्या कहते हैं। तो देखिए बच्चन सिंह भी बहुत महत्वपूर्ण नाम है और इनके भी कुछ एक कथन परीक्षा में पूछे जाते हैं और इनको भी ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आपके रामस्वरूप चतुर्वेदी, डॉक्टर नगेंद्र, ये कुछ एक महत्वपूर्ण नाम है, जैसे गणपति चंद्र गुप्त हो गया जिन्होंने वैज्ञानिक इतिहास लिखा है हिंदी साहित्य का, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आपका जो हजारी प्रसाद द्विवेदी के इतिहास वाले ग्रंथ है उनको भी आप थोड़ा थोड़ा किसी किसी टॉपिक के लिए ले सकते हैं। आगे देखिए बच्चन सिंह क्या कहते हैं कि पूरे रीतिकाल में भूषण का व्यक्तित्व सबसे अलग और विशिष्ट है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, डॉक्टर बच्चन सिंह। तो इसीलिए इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कि जो पूरा का पूरा रीतिकाल था, देखिए वो भूषण का व्यक्तित्व उन सबसे अलग और रीतिकाल में सॉरी रीतिकाल में भूषण का व्यक्तित्व क्या था, सबसे अलग और विशिष्ट था। तो अलग उनको कौन सी चीज़ बनाती थी, एक तो वीर रसात्मक, दूसरा उनका जो राष्ट्रीयता के प्रति उन्होंने लिखा। तो वो दो चीज़ें इनको क्या बनाती है, सबसे अलग और विशिष्ट बनाती हैं। ये चीज़ मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह हिंदी साहित्य के दूसरा इतिहास में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, आचार्य कर्म में भूषण जितने असफल रहे हैं कवि कर्म में उतने ही अधिक सफल कहे जा सकते हैं। तो ये कौन मानते हैं, ये डॉक्टर नगेंद्र जी मानते हैं अपने जो इनका संपादित ग्रंथ है हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें उन्होंने ये बात कही है कि आचार्य कर्म में भूषण क्या है, असफल रहे। आचार्य का मतलब क्या है, वही जिन्होंने संस्कृत के चीज़ों का उसमें क्या किया, अपनी रचनाओं में उनका अनुकरण किया। ये कहते हैं कि उसमें ये भले ही असफल रहे लेकिन कवि कर्म में, लेकिन अपना जो उनका कवि कर्म था उसमें उन्होंने अधिक सफलता प्राप्त की है। ये कहते हैं डॉक्टर नगेंद्र भूषण के बारे में। इसके बाद जो विश्वनाथ त्रिपाठी हैं, देखिए हिंदी साहित्य का सरल इतिहास इन्होंने लिखा है। ये कहते हैं कि भूषण ओज के कवि हैं, उनकी कविता में टंकार के साथ साथ झंकार भी सुनाई देती है। तो ये वाली पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए इस तरीके की पंक्तियां, इस तरीके की जो रोचक पंक्तियां हैं, ये कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। तो भूषण ओज के कवि हैं, ओज तो आप समझते होंगे कि क्या है, वही चीज़ कि वो आपके वीर रसात्मक हैं। वही आगे ये कहते हैं कि उनकी कविता में टंकार के साथ साथ क्या है, झंकार भी हमें देखने को मिलती है। तो ये दो चीज़ें हैं, ये भूषण के संबंध में विश्वनाथ त्रिपाठी के कथन हैं। ठीक है, तो देखिए पांच महत्वपूर्ण जो कथन थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। इसके अलावा जो भी आपके पास पुस्तक है जहां पर भूषण के संबंध में कुछ एक चीज़ें बताई गई हैं, जो जो आपको महत्वपूर्ण लग रही हैं, आप उनको नोट डाउन वहां से भी कर सकते हैं। यहाँ से मैंने आपको मेनली थोड़ा सा आइडिया बता दिया है कि किस तरीके से भूषण से रिलेटेड आपको प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए इनसे जो पंक्तियाँ रखने का यहाँ पर मेरा मकसद क्या है, क्योंकि जो भूषण है ये एकमात्र वीर रसात्मक कवि हैं और इसलिए इनको थोड़ा सा फोकस किया जा सकता है रीतिकाल के अंतर्गत। तो ugc net की परीक्षा है, ऐसा नहीं है कि आप किसी एक आधे टॉपिक को स्किप कर सकते हैं। कहाँ से किस तरीके से प्रश्न बन जाए कोई नहीं जानता, इसलिए आप जो है इसको अच्छे तरीके से पढ़ के जाएं। तो ये तो रह गई बात भूषण की। अगर आप ये सारी चीज़ जो हम अभी पढ़ रहे हैं इसको चाहते हैं कि रिकलेक्ट करना, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। वहाँ पर हम कंप्लीट जो भी हमारे लेक्चर रहते हैं उनसे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं उनको हम फिर से वहाँ पर क्विज़ के ज़रिए करते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको जो भी मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी आपके टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से। ठीक है, तो चलिए ये होगी बात भूषण के बारे में। अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो अगले प्रमुख रीतिबद्ध कवि हैं। देखिए ये नाम है कुलपति मिश्र का, इनके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए जन्मकाल इनका अनिश्चित माना जाता है और आश्रयदाता अगर इनके बात करें तो राम सिंह और बिहारी के ये भांजे थे। तो इनके जो आश्रयदाता थे देखिए कौन थे, राम सिंह। और राम सिंह कौन थे? वही जिनके आश्रय में बिहारी रहे थे, जय सिंह के पुत्र थे ये आगे, ठीक है। तो बिहारी के ये रिश्ते में क्या लगते थे? भांजे लगते थे कुलपति मिश्र। तो कुलपति मिश्र को माना जाता है ध्वनिवादी आचार्य। तो देखिए इससे पहले हमने चिंतामणि त्रिपाठी के बारे में पढ़ा था। तो चिंतामणि त्रिपाठी क्या थे? रसवादी आचार्य थे। जबकि कुछ एक आप जब आप केशव के बारे में पढ़ें तो वो अलंकारवादी आचार्य हैं, क्योंकि उन्होंने अलंकारों की ओर ज़्यादा ध्यान दिया, ठीक है। तो हो सकता है इस तरीके से मिलान को पूछा जाए आपको कि कौन सा ध्वनिवादी है, कौन सा रसवादी है, है ना। तो ये चीज़ें भी आपको थोड़ी बहुत पता होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो कुलपति मिश्र के बारे में महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि ये ध्वनिवादी आचार्य थे, जन्मकाल इनका अनिश्चित है और आश्रयदाता इनके राम सिंह रहे हैं, बिहारी के ये भांजे हैं, ठीक है। ये इनकी महत्वपूर्ण चीज़ें होगी। इन्हें आचार्य के रूप में अधिक सफल माना गया है। तो देखिए ये जो चीज़ यहाँ पर लिखी गई है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि आपने देखा होगा ugc net की परीक्षा में अब इस तरीके से प्रश्न पूछे जाने लगे हैं कि रीतिकालीन कवि आचार्य कौन हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो जो चीज़ें, ये मैं छोटी छोटी चीज़ें बता रहा हूँ आपको, इनको आपने ज़रूर फोकस करना है कि ये क्या थे, आचार्य के रूप में अधिक सफल हुए हैं। तो आपने देखा होगा तीन चार नाम आपको दिए हैं, इनमें से आचार्य कौन है या कौन सा नहीं है, इस तरीके से पूछा जाता है। तो आपके पास जो भी आपके पास बुक है उसको आप देखिएगा, उनमें कुछ एक चीज़ें दी हुई हैं कुछ एक राइटर्स के बारे में। हालांकि आप देखेंगे जितनी भी आपके पास चाहे गाइड बुक होगी चाहे दूसरी पुस्तकें होंगी, वहाँ पर कोई एग्जैक्ट हमें इस तरीके से नहीं बताया है कि कौन कौन से आचार्य की श्रेणी में आते हैं, कौन कौन से आपके जो दूसरे कवियों की श्रेणी में आते हैं, वो चीज़ इसमें बहुत कम मेंशन की है। मैं कोशिश करूंगा कि एक पूरा का पूरा लेक्चर इनके ऊपर भी आपके बीच में लेके आऊं। इसके ऊपर थोड़ा सा भी काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक हमारी पुस्तकों में बिल्कुल स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि कौन सा कवि है, कौन सा आचार्य किया है। अगर आपके पास कोई ऐसी पुस्तक है तो आप वो भी साझा कर सकते हैं सब लोगों के साथ। आप कमेंट सेक्शन में जाकर भी बता सकते हैं कि कहाँ से इस वाले टॉपिक को अच्छे तरीके से समझा जा सकता है। तो चलिए पहले हम इनके बारे में जान लेते हैं, फिर उसके बाद मैं जहाँ कहीं से भी हो सकता है आपको प्रोवाइड करवा दूंगा कि कौन से इसमें आचार्य हैं, कौन से कवि रहे हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं कौन कौन सी हैं। रस रहस्य, तो आपने देखा होगा कि बहुत बार इस रचना को पूछा जाता है, रस रहस्य को। तो इसके जो रचनाकार कुलपति मिश्र, और समय अगर इसका माना जाए तो 1670 के आसपास, ठीक है। और ये सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। इसमें आठ वृत्तांत, छह सौ बावन पद्य और ये मम्मट के काव्य प्रकाश और विश्वनाथ के साहित्य दर्पण, है ना, और केशवदास की रसिक प्रिया के आधार पर रचित हैं। तो इसी के आधार पर इनको क्या कहा गया है कि जो रीति उन्होंने अपनाई उसी को उन्होंने क्या है आधार बनाया, और यही चीज़ हमें किसमें देखने को मिलती है, कुलपति मिश्र के रस रहस्य में देखने को मिलती है। तो देखिए कितनी सारी रचनाओं को उन्होंने क्या आधार बनाया है। काव्य प्रकाश हो गई, उसके बाद रसिक प्रिया हो गई और साहित्य दर्पण। जो भी आपके संस्कृत के कवि रहे हैं देखिए उनका इन्होंने अनुकरण किया है, और साथ ही साथ केशवदास जिन्होंने हिंदी में प्रवर्तन किया किसका, काव्यशास्त्र का, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं।
आपके कुलपति मिश्र के बारे में। इसके अलावा इनकी जो दूसरी महत्वपूर्ण रचना है देखिए द्रोण पर्व और संग्राम सार। तो देखिए कि कुछ एक पुस्तक में द्रोण पर्व ये के बारे में क्या कहा जाएगा कि महाभारत के द्रोण पर्व का ये पद्यबद्ध अनुवाद है, लेकिन संग्राम सार को भी कुछ एक विद्वान क्या मानते हैं कि इसमें भी यही चीज़ है, महाभारत के द्रोण पर्व का ही पद्यबद्ध ये पद्यबद्ध अनुवाद इसको माना जाता है संग्राम सार को भी। तो देखिए नाम से अगर देखा जाए तो नाम से तो द्रोण पर्व में ही लग रहा है कि महाभारत के जो द्रोण पर्व है उसका अनुवाद हो सकता है, लेकिन संग्राम सार में भी कोई निश्चित बात नहीं है। लेकिन पुस्तकों में इसमें भी यही चीज़ वर्णित की गई है कि इसमें भी क्या है, महाभारत के द्रोण पर्व का ही पद्यबद्ध अनुवाद है। तो ये चीज़ है। इसके अलावा इनकी जो दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, हालांकि ये अभी तक अनुपलब्ध ही हैं, लेकिन फिर भी माना ये जाता है कि इनकी ये रचनाएं हैं। तो इनमें जो पहला नाम है देखिए युक्ति तरंगिणी, और जो 1686 में, जबकि नखशिख। तो ये चीज़ यहाँ पर फोकस करते रहना। अब आप देखिए जो ये नखशिख वाली है, कई बार आपने देखा कि रीतिकाल से इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि नखशिख जो रचना है वो उसका किसने रचनाएं की हैं, किन किन कवियों ने नखशिख लिखे हैं। तो ये भी आप नोट डाउन करते जाइएगा। और जो भी आपके पास पुस्तकें हैं वहाँ पर आप चाहे दिन निकाल दीजिए, चाहे दो दिन लगा लीजिए, ये चीज़ ज़रूर लिख लीजिए कि इसने नखशिख लिखी है, इसने नहीं लिखी है। इस तरीके से भी प्रीवियस ईयर पेपर में प्रश्न पूछा गया है। और दूसरी चीज़ सतसई, आगे हम पढ़ेंगे भी कि किन किन ने सतसई लिखी है, है ना। तो वो भी प्रश्न पूछा जाता है कि किस कवि ने सतसई लिखी है, किसने नहीं लिखी है। तो रीतिकाल से बहुत ज़्यादा प्रश्न बनने की और बहुत ज़्यादा तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो हो गई बात कुलपति मिश्र के बारे में। आइए अब हम देख लेते हैं जो तीसरे आज के महत्वपूर्ण कवि हैं, वे हैं देखिए मतिराम। तो मतिराम भी बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं कवि, इनके बारे में भी कई बार पूछा जाता है परीक्षा में। अगर हम इनके जन्म की बात करें देखिए 1617 के आसपास, और ये जन्म काल बिल्कुल सीक्वेंस में हम आपको बता रहे हैं, है ना। तो आप देखिएगा कई बार रीतिकाल से हमेशा अक्सर पूछा जाता है प्रश्न, आपको कालक्रम अनुसार भी एक रचना पूछी जाएगी या कालक्रम अनुसार पूछा जाएगा या फिर मिलान वाले प्रश्नों में यहाँ से ज़रूर 101% प्रश्न पूछा ही पूछा जाता है। तो बिल्कुल ध्यान से आपने ये चीज़ें समझनी है। देखिए ये कई आश्रयदाताओं के आश्रय में रहे हैं, जैसा कि आपको यहाँ दिख दिख भी रहा होगा, जहांगीर, भाव सिंह, सेठ भोगनाथ, ज्ञानचंद, शंभुनाथ सोलंकी और अन्य जो भी हैं उनके ये क्या है, आश्रय में रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा भी है देखिए जहांगीर, ज्ञानचंद, भाव सिंह हाड़ा, स्वरूप सिंह बुंदेला, तो ये इनके आश्रयों में रहे हैं। और जितने भी इनके आश्रयदाता थे उनके लिए इन्होंने अपनी रचनाओं को डेडिकेट किया है, है ना, उनको ही उन्होंने समर्पित किया है, सिवाय आपके एक रचना को छोड़ के, वो है रसराज। तो रसराज को इन्होंने किसी के लिए नहीं लिखा, ठीक है, किसी राजा की प्रशंसा के लिए नहीं लिखा, ये इसको इन्होंने यूं ही लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फूल मंजरी, तो फूल मंजरी क्या है, इनका प्रथम ग्रंथ माना जाता है, ये लिखा था इन्होंने जहांगीर के लिए, ठीक है। तो इसको भी आपने याद रखना है और इसको इनका पहला ग्रंथ माना जाता है, लेकिन बच्चन सिंह इनके इसी ग्रंथ को फर्स्ट ग्रंथ मानते हैं, रसराज को। ये चीज़ इसके बारे में थोड़ी सी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे देखिए भाव सिंह हाड़ा, तो उनके लिए इन्हों क्या, इन्होंने कौन सी रचना लिखी, ललित ललाम। तो ललित ललाम कब लिखी इन्होंने, सोलह सौ चौंसठ में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सेठ भोगनाथ के लिए, तो सेठ भोगनाथ के लिए इन्होंने क्या लिखी थी, जो मतिराम सतसई थी उसकी रचना इन्होंने सोलह सौ इक्यासी में की थी और ये इन्होंने भोगनाथ के लिए की थी। ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। तो पहले देखिए कौन से आ गए यहाँ पर, प्रथम जो सतसई किसकी मिल गई हमें यहाँ पर, मतिराम की मिल गई। हालांकि पहली जो सतसई माना जाता है वो किसको माना जाता है, वो माना जाता है कृपाराम की हित तरंगिणी को, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने याद रखना है, हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए। उसके बाद मतिराम ने सतसई लिखी सोलह सौ इक्यासी में और ज्ञानचंद के लिए उन्होंने लिखी अलंकार पंचाशिका, ये सोलह सौ नब्बे में। और शंभुनाथ सोलंकी, ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल कि शंभुनाथ सोलंकी के लिए इन्होंने वृत्त कौमुदी लिखी है सत्रह सौ एक में और छंदसार भी इन्होंने इसी राजा की प्रशंसा के लिए ही लिखी है। तो ये चीज़ें क्या हैं, ये थी आपके मतिराम के संबंध में पूरी इनकी जो रचनाएं हैं, किसको इन्होंने इनको समर्पित किया है। और बिना आश्रयदाता के इनकी रसराज को माना जाता है और रसराज नाम से ही पता चल रहा है कि रस अलंकार, रस निरूपक ग्रंथ है ये, ठीक है। सोलह सौ तिरसठ में इसको लिखा गया है और बच्चन सिंह इसको इनका पहला ग्रंथ मानते हैं, ना कि फूल मंजरी को। लेकिन अधिकतर विद्वान इसी को ही मानते हैं, फूल मंजरी को ही, कि यही इनका पहला ग्रंथ है। तो ये थी मतिराम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। इसके बाद आखिरी जो आज के हमारे कवि हैं, इसमें देखिए ये हैं महाराज जसवंत सिंह। तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि ये राजा थे, ना कि साहित्यकार थे। कहा यह जाता है कि ये मारवाड़ के क्या थे, प्रतापी राजा थे। जन्म इनका सोलह सौ छब्बीस से सोलह सौ अट्ठासी तक रहा, जन्म और मृत्यु। और इनका भय औरंगजेब पर बराबर बना रहता था। तो देखिए कितने सशक्त नेता या शासक इनको कहा जा सकता है उस वक्त के, कि औरंगजेब जैसा जो शासक था वो भी इनसे क्या करता था, एक तरीके से डरता था, ठीक है। तो मारवाड़ के ये प्रतापी राजा थे। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि किसका संबंध किससे था, है ना, तो जसवंत का मारवाड़ का। तो देखिए ये राजा रहे हैं, ना कि साहित्यकार रहे हैं। और कहा यह जाता है कि ये साहित्य के प्रति क्या था, इनका अनुराग था और ना सिर्फ खुद लिखते थे बल्कि दूसरे लोगों को या कवियों को भी लिखने के लिए ये प्रेरित करते थे। ये इनकी महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है।
हिंदी साहित्य के प्रधान आचार्यों में प्रमुख, तो देखिए ये भी दूसरे आचार्य आ गए है ना, कुलपति मिश्र के बाद, तो इसको भी आपने नोट डाउन कर लेना है अलग से कहीं। तो हिंदी साहित्य में ये क्या है, प्रधान आचार्यों में माने जाते हैं। ठीक है, इनकी जो रचनाएं हैं देखिए भाषा भूषण, और यही इनकी इंपॉर्टेंट रचना है। इसके अलावा चाहे आप इनको ना भी पढ़ें तो भी बात चल सकती है, लेकिन मैं आपको कतई इस तरीके की सलाह नहीं दूंगा कि आप जो है इनकी अन्य रचनाओं को ना पढ़ें, क्योंकि ugc net की आप जब परीक्षा की बात कर रहे हैं या जेआरएफ की बात कर रहे हैं तो आपको छोटे से छोटे पॉइंट को भी समझना है कि उसमें क्या चीज़ें मेंशन की है। अगर आप दूसरी चीज़ों को जाना चाह रहे हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इसको आप स्किप नहीं करना। ठीक है, तो चलिए भाषा भूषण जो है देखिए इसके पांच प्रकाश और 212 दोहों में रचित अलंकार निरूपक ग्रंथ है ये। तो देखिए कैसा ग्रंथ है, अलंकार निरूपक ग्रंथ। तो ये चीज़ें आप फिर से एक बार समझ लीजिएगा, अलंकार निरूपक, रस निरूपक, छंद निरूपक, इस तरीके के ग्रंथ हैं। कौन कौन से हैं मैं विस्तार से आपको बताता जा रहा हूँ कि कौन सा कैसा है। ठीक है, तो ये देखिए इसमें इन्होंने किस किस का अनुकरण किया है। अप्पय दीक्षित का जो कुवलयानंद था, यहाँ पर कुंवलिया हो गया, ये कुवलिया होगा। ठीक है, कुवलयानंद और जयदेव के चंद्रालोक का इन्होंने अनुकरण किया है। ठीक है, तो देखिए इन्होंने भी किसी का अनुकरण ही किया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये रीतिपरक ही है। अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ है इसके बाद ये भाषा भूषण पर तीन टीकाएं लिखी गई हैं। तो देखिए टीका लिखी गई है, है ना, सबसे पहले अलंकार रत्नाकर, उसके बाद भूषण चंद्रिका और प्रताप सिंह की टीका। तो ये तीन टीकाएं हैं जो इन पर लिखी गई हैं भाषा भूषण ग्रंथ पर। तो प्रताप सिंह की टीका का कोई नाम निश्चित नहीं है। अलंकार रत्नाकर किसकी है और भाष भूषण चंद्रिका किसकी है, इसको आप जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल वाला है उसमें आप पढ़िएगा कि ये किसने लिखी है। अगर आपको नहीं मालूम तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, आगे वाले लेक्चर में आपको वो चीज़ें बता दूंगा कि ये किसकी हैं। अभी मैं उसको रिकलेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ कि ये किन किन ने लिखी हैं। अगली जो महत्वपूर्ण बात है देखिए प्रबोध चंद्रोदय जो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, और अपरोक्ष सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, आनंद विलास, सिद्धांत सार और सिद्धांत बोध, तो ये भी इनके महत्वपूर्ण ग्रंथ माने जाते हैं। हालांकि भाषा भूषण की जितनी प्रसिद्धि इनको नहीं मिली है, इनका जो प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है वो भाषा भूषण को ही माना जाता है। तो ये थी कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियां जो आपके प्रमुख रीतिबद्ध कवि थे उनके बारे में। अगले वाल अगले जो लेक्चर में हम आगे के जो पांच महत्वपूर्ण और हमारे जो कवि हैं रीतिबद्ध उनके बारे में हम विस्तार से जानेंगे, जिसमें हम रसलीन, देव, भिखारी और पद्माकर इनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। और लगभग हमारे रीतिबद्ध कवि यहीं पर संपन्न हो जाते हैं। अन्य जो गौण कवि होंगे उनको भी हम उस लेक्चर में कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।